नगर निकाय चुनावों का शोर फिर से शुरू होने जा रहा है। चुनावी समर में हर प्रत्याशी जनता के बीच जाकर बड़े बड़े वायदे करता है और इस बार भी करेगा। लेकिन प्रत्याशियों के इन्हीं वायदों का हिसाब लेने के लिए हरदुआगंज की जनता अपनी बारी का इंतजार कर रही है। चुनाव आचार संहिता लागू होते ही प्रत्याशियों के नामांकन और फिर जनता के दरबार में जाकर वोट मांगने का वक्त वायदों की लंबी लिस्ट सुनाना हर प्रत्याशी शुरू कर देंगे। लेकिन कुछ वायदे जिन्हें जनता भूलती नहीं है और उसका हिसाब देना नेता के लिए मुसीबत बन जाता है। ऐसा ही एक वायदा आजकल हरदुआगंज कस्बे की जनता की जुबान पर ताज़ा हो गया है। वह वायदा है नगर पंचायत हरदुआगंज के निवर्तमान चेयरमैन तिलकराज यादव का। तिलकराज यादव ने वर्ष 2017 में वार्ड भीमनगर की रहने वाली रेशमा देवी से वायदा किया था कि वह उनके बच्चों को गोद ले रहे हैं और उनकी शादी होने तक परिवार की जिम्मेदारी वह खुद निभाएंगे। लेकिन चुनाव जीतने के बाद नेताजी ने अपनी कही बात पर फिर कभी गौर नहीं दिया। मजबूरी में 60 साल की उम्र में भी रेशमा अपने एक नाती और 3 नातनियों की जिम्मेदारी अपने बूढ़े कंधों पर बखूबी निभा रही हैं। असल में जब नगर निकाय के चुनाव थे उस समय वर्ष 2017 में रेशमा देवी के बेटे अशोक कुमार की सड़क हादसे में मौत हो गई। आर्थिक रूप से कमज़ोर इस दलित परिवार के इकलौते बेटे की असमय मौत के बाद उसके 4 मासूम बच्चे और 2 वक्त की रोटी के लिए तरस गए। इसी दुश्वारियों में रेशमा की पुत्र वधू भी चल बसी। माँ बाप का साया सर से उठ जाने के बाद अशोक के चारों बच्चे वंदना, विष्णु, संजना और गौरी बिल्कुल अनाथ हो गए। ऐसे वक्त में दलित वोटों की आस में तिलकराज यादव ने जनता के बीच इन चारों बच्चों को गोद लेने की घोषणा कर दी। अनाथ दलित बच्चों को गोद लेकर तिलकराज यादव ने मीडिया में खूब सुर्खियां बटोरी, लेकिन चुनाव जीतने के बाद दलित परिवार की ओर कभी मुड़कर नहीं देखा।
लल्ला बरात वो करंट थे खत्म है गो वहाँ के सवा लल्ला पहली तारीख को खत्म भो और बहू हमारी 4 महीना पीछे 8 तारीख को खत्म भई, 4.25 महीना पीछे।
कौन से वर्ष की बात है मैं?
जे लल्ला को आषाढ़ ते लग गई छठी और बहू को अब लग गई जे उठान ते
अच्छा, मतलब 2017 का हिस्सा।
छठी साल। हाँ भाई 6000 रुपया महीना ताला नगरी काम कर रही हूँ और बच्चन पाल ले तो 4 बालक पड़े रहे मेरे।
और कोई जमीन या कोई वैसे कोई
कोई जमीन ना है, कोई ना बजे जब मकान बना रहे हो बनाए गो क्या मकान
चेयरमैन बनने के बाद आपकी क्या आर्थिक मदद की है उन्होंने?
कुछ नहीं दी हम पे 2 सिलेंडर आए बस।
अच्छा, चेयरमैन बनने के बाद 2 सिलेंडर उन्होंने भिजवाए, उसके बाद आप गई, आपकी पढ़ाई, बच्चों की पढ़ाई कैसे हो रही है?
हाँ, पढ़ाई में 6000 रुपया काम कर रही हूँ। सो देखो सब्जी ना हो तो चटनी तो खा ली तू। देखो बच्चन में पढ़ा रही हूँ घर में जी।
कहाँ पढ़ते हैं बच्चे?
गंगा पब्लिक हम पढ़े रहो जाए फीस ना लेते ही।
अच्छा
दो लड़की पढ़ रही है उधर भी रखे में फीस ना लेते ही जिनकी
अच्छा, बच्चों की फीस मतलब स्कूल वालों ने माफ़ कर रखी है, नेताजी ने कोई लाभ नहीं दिया।
माँ मैं भाई मुँह पे हाथ ना आओ कछु मैंने कही दे बड़ा मुँह फीस ना आए।
हाँ,
वो देखो लड़की ने जाने 12 पास करी है जा कॉलेज।
अच्छा, अच्छा, मतलब आज भी अब ये दोबारा चुनाव शुरू हो गए हैं और आने वाले वक्त में आपके यहाँ फिर नेताजी आएंगे, आप सभी के यहाँ आएंगे, तो फिर भी वादे करेंगे, तो इस बार पूछोगी तो सही कि जो वादे पहले किए थे वो पूरे किए या नहीं, ये पूछोगी तो सही इस बार?
मैं तो देखो बाबूजी नो कहूँगी जब 5 साल तो तुमने बैठे खवाए थे और 5 साल इतना होता है तो 5 साल और मेरे बालक बैठे खाएंगे।
नहीं, उन्हीं से नहीं औरों से भी तो पूछोगी कि तुम्हारे वादे कितने पूरे होते हैं।
पब्लिक तो आवे उन्हें कितने बहुत ही पब्लिक आवे अकेले थोड़ा आवे।
अच्छा, बहरहाल जो है आपको ये पीड़ा है कि उन्होंने जो है चुनाव में जो वादा किया वो सिर्फ वादा ही रह गया, उसके बाद उन्होंने कोई हमारी मदद जैसा कहा था समाज के बीच में, ये सब बातें हमने, मुझे याद है कि हमने वो लिखा था सब।
हाँ बात है ना। 1.5 महीना पीछे हमारी बहू बेटा मरे पीछे जालंग को जन कहाँ को राजस्थान को वाने अखबार में तो फोटो खींच रहा मोबाइल में।
हम्म हम्म
हमारे घर आओ 1.5 महीना पीछे हमारे चारों बच्चे रोए रो नहीं रो बेचारो तो हमें 10,000 रुपया दे गो।
हम्म अच्छा,
फिर बोलो कि अम्मा फिर कुछ समय बालकन के आए हम पर लंबर है वहाँ को बात करते हैं तो 5,000 रुपया मैं बालकन को सकू डारे।
हम्म हम्म
फिर वहाँ 5,000 रुपया डारे के अम्मा लत्ता बनवाइयो और अपनी गुजर पूरी करो।
हम्म
हमारे बच्चा जीत गए तो 1000 रुपया हमको डारे वहाँ बच्चन को मिठाई के खाए बना बंदर हमारे मोबाइल ले गए, हमारा फोन नहीं कर पाए वहाँ पे।
हम्म वो भी राजस्थान के लोग, किसी दूसरे जो व्यक्ति है, अननोन आदमी आया, उसने जरूर मदद की।
हाँ चौहान ठाकुर हैं वो पावर हाउस रहते हैं।
चौहान ठाकुर।
फिर हमारा बमाल बंदर ले वो तो क्या अम्मा मोबाइल फोन ना करते बंदर ले वो तो 5,000 रुपया उन्होंने भेजे, 3,000 रुपया हमारी लल्ली की मशीनों को भेजे और 2,000 रुपया मोबाइल को भेजे।
अच्छा,
हमारे यहाँ घर पे आए 2 किलो चली घी की मिठाई लाए, हमारी लल्ली को 1000 रुपया दे गए विवाह का ताकू और वही हमें सहारा दे। अब देखो मुँह पे जा
क्या नाम है बेटी तुम्हारा?
क्या नाम है तुम्हारा?
वंदना।
हाँ जी, वंदना।
वंदना।
कौन सी क्लास पास की है तुमने?
12th।
उसके बाद आगे एडमिशन
अभी हुआ नहीं है।
क्यों?
पर फीस की वजह से
फीस ना है पाई
हाँ
दिक्कत थी पैसों की, इसी वजह से।
हाँ, तो आपको तो चेयरमैन जो हैं उन्होंने कहा था कि हमने गोद ले रखा है, बच्चों को सब पढ़ाएंगे।
उन्होंने कुछ मदद नहीं करी, वो तो ऐसे ही बोला था, ऐसे बोला था, हमने कुछ मदद नहीं की।
हाँ, क्या कहा था उन्होंने?
बोला था भाई की कसम खा के 18 साल तक की कसम खाते हैं, खाने पीने से सब करेंगे, कुछ नहीं करा पर उन्होंने।
बेटा क्या कमी महसूस होती है पापा की? मम्मी क्या नेताजी ने जो कहा था वो कुछ हो पाया?
नहीं। नहीं।
क्या नाम है तुम्हारे?
संजना।
संजना। कौन सी क्लास में पढ़ती हो?
5 में।
5 में पढ़ती हैं।
कह के गए, कहा कहते चारों बच्चों को हम का पालन करेंगे।
हाँ।
सबके सामने कह के गए।
हाँ।
फिर मैंने करो ना।
क्यों नहीं किया?
अब क्या
जब चुनाव पिछली बार उन्होंने मैदान में आए थे तो ये एक घटना हमारे भीमनगर वार्ड नंबर 1 में घटित हुई थी, जिसमें एक परिवार के दोनों पति पत्नी एक्सपायर हो गए थे और उनके बच्चे जो हैं, 3 बेटियां हैं, एक बेटा है, जो उनके द्वारा उनके भरण पोषण के लिए पूरे सामाजिक तौर पर एक पत्रकार बंधुओं की एक उपस्थिति में उनको गोद लिया गया था। उनमें उन्होंने कहा था कि मैं पूरे अपने इनका भरण पोषण, इनकी पढ़ाई लिखाई का पूरा भार बोझ मैं इनका वहन करूंगा, शादी ब्याह भी उनका मैं ही वहन करूंगा। वो पूरे समाज के बीच उन्होंने ये घोषणा उद्घोषणा की थी, लेकिन उसका लाभ उन परिवार को मैंने यहाँ तक देखा है समुचित रूप से नहीं मिल पाया है। जिसका अब जनता, अब ये निकाय चुनाव आने वाले हैं तो जनता उसका उनको किस हिसाब से वोट के रूप में देगी या नहीं देगी, ये जनता डिपेंड करेगी, क्योंकि उनके कार्यकाल को जनता ने जिस तरह देखा है, जिस तरह उन्होंने अपना कार्यकाल किया है, वो सभी के सामने प्रत्यक्ष रूप में उजागर रहा है।
देखो सुनो मेरी बात।
हाँ सुनाओ।
वोट को तो सबको ही आता है कि वोट हमको दे, गरीब की कोई सुनतो है कछु ना सुनतो बरोबर। हाँ, हमारा तो कमरा ऊपर को टूटा ठाड़ा और सब बन गए।
हाँ।
कान सुनाई ना करिए भाई तक।
यही पूछेंगे क्या करो तो उन बच्चों को पहले तुम अब क्या करोगे? सब अन्य को वो घर बने गए, हमारा एक बूंद वो पत्ते आइए, वो नीचे घर में आइए।
हमारी तरफ वोट भी मांगने आते हैं तो हम उनका बहिष्कार करना चाहते हैं कि हमारी तरफ वोट ना दें, वोट ना मांगने आए, क्योंकि जब एक परिवार का ही भला नहीं हो पाया तो क्या होता। जिस तरह से सर हमारे पास ये जगह है, सामाजिक जगह है, उसको बनवाने की बात बोली थी, वो भी नहीं बनवाई गई है, आज तक वैसी ही वैसी पड़ी हुई है।
मैं तो अपना मकान दिखाऊँ, वोट दूँ जब जब तो दूँ, वहाँ वोट जब दूँ जब मेरा मकान देखे और लिखवावे बनवावे, जब दूँ वोट ना दूँगी मैं। हाँ, ये मेरे पालिश के मारो पर साल 2 साल है गई मेरे कौन का मेरा बेटा कोई कमेरा पूछ ले, ठाड़े ठाड़े देख ले, कोई कमेरो ना है मेरे।